क्लास सिक्स में हम स्टार्ट करेंगे अभ्यास सिक्स ए। सिक्स ए में फर्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, निम्नलिखित व्यंजकों के पदों को लिखिए। तो ये देखिए व्यंजक दिए हुए हैं, व्यंजक मतलब क्वेश्चन दिए हुए हैं और इसमें कह रहे हैं इनके इनके पदों को लिखिए, इसमें कितने पद हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है फाइव एक्स प्लस सिक्स, इसमें पद ज्ञात करने हैं। तो पद कैसे ज्ञात करते हैं, देखिए जैसे यहाँ पे फाइव एक्स प्लस सिक्स है, इसको बांटेंगे हम जब, तो यहाँ फाइव एक्स के सामने कौन सा चिन्ह है, कोई चिन्ह नहीं है, तो यहाँ मानेंगे प्लस। तो फाइव एक्स का चिन्ह है प्लस, और ये जो ये वाला जो प्लस है ये प्लस फाइव एक्स का नहीं है, ये प्लस छह का है। तो ये जब इसमें पद निकालेंगे तो यहाँ से बांटेंगे, देखिए फाइव एक्स के पास ये प्लस हो गया और सिक्स के पास में ये वाला प्लस हो गया, तो यहाँ से बटा, तो इसमें जब हम पद निकालेंगे तो ये हो जाएगा एक हो जाएगा फाइव एक्स और फिर कॉमा लगाएंगे और यहाँ लिखेंगे प्लस सिक्स, एक ये पद हो जाएगा। अब आप इसको प्लस सिक्स लिखिए या फिर सीधे लिख दीजिए फाइव एक्स कॉमा सिक्स। तो इसमें दो पद हैं, एक है फाइव एक्स और एक है सिक्स। जब इनके आगे कोई चिन्ह नहीं लगा है तो इसका मतलब है इसके आगे प्लस का निशान है। जब हम सेकंड वाला करेंगे तो देखिए इसमें है A square minus three A B minus four. तो ये जो चिन्ह होता है, ये चिन्ह के बाद संख्या होती है ना, ये उसका चिन्ह होता है। जैसे कि ये माइनस का चिन्ह है तो माइनस का चिन्ह ए, ए का नहीं है, ये माइनस का चिन्ह है थ्री ए बी का। तो जब इसमें पद निकालेंगे तो इसमें पद तो है तीन, देखिए एक तो पद ये हो गया, एक पद ये हो गया और एक पद ये हो गया, ये तीन पद हो गए। लेकिन इनको चिन्हों के साथ में अलग करना है, तो चिन्हों के साथ जब अलग करेंगे तो यहाँ से करेंगे, ये यहाँ से और इसको यहाँ से, क्योंकि ये जो चिन्ह है माइनस का, ये माइनस का चिन्ह थ्री ए बी के साथ में है और ये वाला माइनस का चिन्ह इस फोर के साथ में है। तो ए स्क्वायर का चिन्ह कहाँ गया? ए स्क्वायर का चिन्ह इसके आगे यहाँ पर दिया हुआ है जो लिखा नहीं है, लेकिन इसको मानेंगे प्लस यहाँ पे। जब लिखा नहीं होगा तो प्लस मानेंगे और अगर माइनस होगा तो वो दिया जाएगा यहाँ पर चिन्ह। तो इसमें पद जब निकालेंगे तो देखिए ए एक हो जाएगा ए स्क्वायर, फिर कॉमा लगाएंगे, दूसरा पद क्या है थ्री ए बी और इसके साथ में minus, minus three A B, ये पूरा दूसरा पद है और तीसरा पद है माइनस फोर। तो ये हो गया इसका आंसर। अब जब थर्ड वाला करेंगे तो थर्ड में देखिए दे रखा है four A X plus six. अब आप पहचान पा रहे होंगे कि ये जो प्लस है ये फोर ए एक्स के साथ में नहीं है, ये सिक्स के साथ में है। तो जब इसमें पद निकालेंगे तो यहाँ पर ये प्लस का निशान जो नहीं दिया हुआ है वो हो जाएगा फोर ए एक्स का। तो इसमें जब पद निकालेंगे तो यहाँ से बांटेंगे तो ये जो प्लस का चिन्ह है इसके साथ हो गया और ये फोर एक्स अलग हो जाएगा, तो ये हो जाएगा four A x comma six. अब सिक्स के आगे आप प्लस लगा सकते हैं या नहीं भी लगाएं तो कोई बात नहीं है। तो ये हो गया हमारा इसका उत्तर।
ऐसे ही हम जब फोर्थ वाला करेंगे तो देखिए, यहाँ ये वाला माइनस का चिन्ह x के साथ नहीं है, ये थ्री एक्स के साथ में है और ये माइनस का चिन्ह इस सात के साथ में है। तो जब हम पद निकालेंगे तो पहला हो जाएगा एक्स स्क्वायर, ये वाला पद, फिर कॉमा लगाएँगे और दूसरा पद है थ्री एक्स और थ्री एक्स के साथ में माइनस का चिन्ह। आगे जो चिन्ह लगा होता है वो पीछे दी हुई संख्या का होता है। फिर यहाँ पर कॉमा और ये माइनस का चिन्ह थ्री एक्स का ना होकर के किसका है, सात का, तो ये हो जाएगा माइनस थ्री। तो कितने पद है, एक पद ये कॉमा दो कॉमा तीन, तीन पद है इसमें। अभी हम फिफ्थ वाला लगाएँगे तो इसमें भी यही करेंगे। पहला पद हो गया फाइव ए कॉमा, दूसरा पद हो गया माइनस बी, यहाँ से अलग करेंगे तो इसमें दो पद है। जब हम सिक्स वाला करेंगे तो देखिए इसमें एक्स वाई स्क्वायर दिया हुआ है। अब इसमें प्लस माइनस में कोई भी संख्या नहीं दी हुई है तो इसमें एक ही पद है और वो है एक्स वाई स्क्वायर। अगर कोई प्लस वन प्लस टू या प्लस एक्स वाई इस तरीके से कुछ भी पद दिया होता तो वो दूसरा पद हो जाता, पर यहाँ पर सिंगल ये पद दिया हुआ है X Y square. Question number seven कह रहा है एक्स वाई जेड में एक्स वाई जेड का गुणांक है, तो गुणांक का मतलब होता है गुणे में दी हुई संख्या। अब देखिए एक्स वाई जेड में तो पूरा ही एक्स वाई जेड पूछ लिया गया, तो इसके गुणे में क्या होगा। क्वेश्चन नंबर सेवन में कह रहा है एक्स वाई जेड में एक्स वाई जेड का ही गुणांक पूछा है, तो देखिए एक्स वाई जेड के गुणे में कुछ दिख नहीं रहा, तो इसके गुणे में हम मानेंगे यहाँ पर एक, क्योंकि अगर किसी संख्या के गुणे में दो लगा होता, जैसे एक्स वाई जेड अगर दो होता तो दिया जाता, अगर जीरो होता तो गुणे में जीरो होता और जीरो होकर के वह पूरी जो हमारा पद है पूरा वह जीरो हो जाता, तो यहाँ जीरो तो होगा नहीं इसके गुणे में, क्योंकि अगर जीरो होता है तो वह पूरा पद जीरो हो जाता है। तो यहाँ पर क्या होगा, गुणे में एक्स वाई जेड के गुणे में पूछा है क्या होगा, तो हम बताएँगे एक्स वाई जेड के गुणे में ना तो किसी संख्या का मान बदलता है, ना बढ़ता है और ना घटता है, वही मान रहता है। तो हम यहाँ मानेंगे कि एक्स वाई जेड के गुणे में एक है। ऐसे ही जब हम एट्थ वाला करेंगे तो कह रहा है माइनस थ्री वाई स्क्वायर में वाई स्क्वायर का क्या गुणांक है, तो वाई स्क्वायर, वाई स्क्वायर का अगर हम गुणांक निकालेंगे तो देखिए वाई स्क्वायर तो ये निकाल ही दें, तो वाई स्क्वायर के बाद में क्या बचता है, अगर इसको हटाएँगे तो बचेगा माइनस थ्री, तो वाई स्क्वायर का गुणांक क्या है यहाँ पर माइनस थ्री, ये हो जाएगा इसका उत्तर। क्वेश्चन नंबर नाइन में कह रहा है minus two upon three X Y square में माइनस टू अपॉन थ्री का गुणांक बताइए। तो देखिए माइनस दो बटे तीन गुणांक, गुणांक का मतलब होता है गुणे में लिखी हुई संख्या, तो गुणे में कौन सी संख्या लिखी हुई है, अगर हम माइनस दो बटे तीन को इस तरीके से हटा दें तो कितना बचेगा, x बचेगा, y बचेगा और y की घात दो, यही बचेगा। तो जो संख्या, जिस संख्या का गुणांक पूछा है उस संख्या को वहाँ से कम कर दो और जितना बचेगा वही हो जाएगा उसका गुणांक। तो यहाँ से जब माइनस दो बटे तीन को कम कर देंगे तो गुणांक आ जाएगा एक्स वाई की घात दो, ये हो जाएगा इसका उत्तर।
नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर दस, कह रहा है निम्नांकित कथन सत्य है या असत्य। तो ये दो कथन दिए हुए हैं, इसमें सत्य असत्य निकालना है। कह रहा है एक्स आठ एक्स स्क्वायर वाई में एक्स स्क्वायर वाई का गुणांक आठ है क्या? तो गुणांक का मतलब होता है गुणे में दी हुई संख्या, और किसका गुणांक पूछ रहा है? एक्स स्क्वायर वाई का। तो जब हम एक्स स्क्वायर वाई हटा देंगे यहाँ से तो कितना बचेगा? हमें सिर्फ आठ दिख रहा है, और इन्होंने बताया भी है कि गुणांक आठ है, मतलब यह सत्य है। फिर सेकंड है, कह रहा है एक बटे छह एक्स वाई जेड की घात दो में एक्स वाई जेड की घात दो का गुणांक एक है क्या? तो जिसका गुणांक पूछा है उसको छिपा लेंगे, तो कितना बचा? एक बटे छह बचा है, और इन्होंने बताया कितना है कि यह एक है, तो एक ना होकर के एक बटे छह है, तो ये हमारा हो जाएगा यहाँ पर गलत।